अधिन्न दाना विर्मनी सिक्खा पदंग स्माद्यामी कामेस लिच्छा जारा भिर मेनी सिखा अप दिंग स्मार्ण और अपने कर्मों पर ध्यान दो क्योंकि वह तुम स्वैम बनोगे इसका मतलब है कि हम जो सोचते हैं और वो सोच कर जो हम आत्मसाथ करते हैं और उसके उपर कुटी करते हैं वैसे ही हम बन जाते हैं तो ये बात इसलिए जरूरी है कि बुद्ध ने कहा कि हमारी जो ही है वो लड़ाई असल में सोच की लड़ाई है हम जितनी गहराई से सोच को अपने जीवन में उतारेंगे उतने ही हमारे कर्म अच्छे हो जाएंगे और जितने हमारे कर्म अच्छे हो जाएंगे उतनी हमारी कूतियां परिवर्तन लाएगी तो ये सिद्धान्त अगर दे में हम देखते है कि ततागत बुद्ध ने जो संग की रचना फिर से नए तरीके से की थी उसके कुछ रूल्स रेगुलेशन बनाए थे उसको वीनए काहा था और वही वीनए के आधार पर फिर समराट अशोक के शाशन के रूल बन गए थे तो भगवान बुद्ध ने जो आता आज के भारत से करीब दो ढ़ाई गुना बढ़ा भारत जंबोदीप उस वक बन गया था और उस भारत के राजकान में हम राजा भी थे हम शाशन भी चलाते थे हम शिक्षा भी देते थे हमारी एजुकेशन इंस्ट्यूशन भी की करीब सिर्फ अकेले समराट अशोक क जमाने में करीब करीब 42 इंवर्शिटी शुरू होती है ऐसा इतियास कहता है बाद में समराट हर्शवर्दन के तक उसकी संक्या सव तक चली गई थी इसका मतलब है कि भगवान बुद्ध ने जो एक कम्मई विपाग की थेरी जो बताई है उसके ओपर अगर गैराई से हम आचरेन करना शुरू कर दिया तो हमें हमारे 20 में परिवरतन लाना बहुत आसान होता है यह बात इतियास में हुए थी इसलिए बताया जाता है इतियास कि हम लोग जो है अगर कोशिश करते है तो हम कुछ भी कर सकते है जो हम सोषते है तो यही बाट पकड़ के बाबा तो बाबा साथ ने कहा कि हमें सबसे पहला काम क्या करना चाहिए तो जागरूती का अगनी जो है उसको बरकरार रखना चाहिए हम लोग जितने जागरूत रहेंगे अपने एक दूसरे को जागरूत करते जाएंगे उतने हम लोग सजग रहेंगे और उतने हम पूतिशिल रहे और जितने हम परिदीशिल रहेंगे उतनी हम परिदीशल्ट कर पाएंगे परिदीद कर पाएंगे, इसलब्ग करना चाहिए अगर हम विचारों को प्रचारीत और प्रसारीत करेंगे तो वो विचार जो है अगली जेनरेशन को हम हैन्वर कर सकते हैं और विचारों की शिरूंकला अगर बनती है तो हमें हमारा आनेलिसिस करते आता है कि क्या हम लोग प्रगति कर पाए है या पीछे आये तो ये बात बातों का जब तक हम लोग आचरन नहीं करेंगे तब तक हम लोग हमको समझ में ने आएगा कि हमको क्या करना पड़ेगा तो ये दो-तीन निचोड में बाते बाबा साब ने जो कहीं हैं में एक तो यह है कि जो सविधान कितना भी अच्छा हो उसका तुम पालन अगर ठीक से नहीं करते हो आचरन अगर नहीं करते हो उसको इंप्लिमेंट नहीं करते हो तो उसका परिनाम आपको नहीं मिलेगा यही बात हम लोग पिछले सतर साल से भूल गए थे बाबा साब ने हम को सविधान के माध्यम से और सोशो पॉलिटिकल और एकोनामिक और कल्चर रेगुलेशन के माध्यम से हमको धाई हजार साल का अंतर सिर्फ तीस चालिस साल में पार करने की थागत दी थी 1950 में 26 जन्वरी को जब हमारा सविधान इंप्लिमेंट हुआ तम हम लोग कानूनन इक्वालिटी के तोर पर आये थे लेकिन वो जरूरत थी कि वो कानूनन इक्वालिटी थी वो पॉलिटिकल डेमोक्रासी थी उसको हमने सोशल एकोनामिक और कल्चरल डेमोक्रासी में कन्व होना एक जगे पर आकर संगर्ष नहीं करना और एक दूसरे को अंडर्स्टैंड नहीं करना यही कारण है कि पिछले सतर साल में जितनी आजादी हमको मिली थी और Constitution का सबसे बड़ा अगर निचोड के आए तो बाबासाब पहते हैं कि Freedom of Choice आजादी का आजादी की सोतंत्रता मतलब चुनाव की सोतंत्रता हम क्या चुनेंगे चले आजादी हमको सविधान में दी लेकिन किछले सतर साल के हमारे इकठा नहीं होने की वज़े से हमने ये आजादी जो हमने हमको मिलने चाही थी freedom of choice मिलना चाहे था, वो हम लोग अभी नहीं पाते हैं, क्योंकि हम देखते हैं कि 2018-19 में जो CAA और NRC का जो कानून बना, उसने अभी अलिकित तरीके से इस देश में एक नेचर पैदा किया है, कि आप second class citizen हो, क्योंकि हम देखते हैं कि कोई एक अवरत किसी धर्म के खिलाब ब दर्ज होते हैं, लेकिन उसको कोई अठक नहीं करता, उसको कोई सलाखों के पिछे नहीं लेके जाता, उसको मिलती नहीं है, और उसकी प्रतिक्रिया का समर्तन करने वालों की अगर हत्या हो जाती है, और जो हत्या करता है या नहीं करता है, उसको जेल हो जाती है, इसका मतल को तो बाबा साब कहते हैं कि ये काम तो है इंटेलेक्चिल लोगों का इंटेलेक्चिल क्लास जो बुद्धिजीवी वर्ग होता है वो प्रवावशाली वर्ग होता है लेकिन वो ये भी कहते हैं कि अगर बुद्धिजीवी वर्ग अपना कर्तवे भूल जाता है तो वो अप कहिना कि हम गुलाम कैसे बने बाबा साब कहते हैं कि हमारी गुलामी के जड़ों को हमने ही ज़्यादा मजबूत होने दिया और आज गुलामी को हम लोग सहते हैं इसका कारण और कोई दूसरा नहीं होता हम खुद होते हैं तो ये हम होता कैसे हैं ये इसलिए होता है कि हम ने हमको भला गुरा कुछ कह दिया, नहीं भी किया, तो उस आदमे के नाम से कुछ तो भी पोस्ट क्रियेट की जाती है, और फिर मिसंडरस्टेंडिक की जाती है, और फिर हम लोग एक दूसरों से बिखरते जाते हैं, अईसाई हम पिछले सब्तर साल में करते आए हैं, हम इक गरते जारे है, तो इसका इलाज क्या है, इसका हिलाज एक ही है, कि हम लोग इकर टा क्यूं नहीं हुए, इसके विचारों पर हमने गयायन, चिंतनर करना चाहिए, और उसके ओपर हमने कुछ Consultations for Planning करनी चाहिए, हम लोग अगर County Planning अगर तयार करेंगे, तो हम हमारा Be수 sekali सेक्योर कर सकते हैं वरना हमारी आने वाली जनरेशन को हम कुछ भी नहीं दे सकते हैं ऐसा एक चर्चा चर्चा में हम रिजर्ट या फिर परिनाम पाते हैं तो इसी लिए वीद पिपल समंसंग पिछले तेरा महने से इकटा हो रहा है लोगों को जोड़ रहा है उसमें से जिस पड़ेगा लेकिन इसके लिए हमको इकटा होने के सिवा और कोई चारा नहीं है हम लोग जब तक इकटा नहीं होंगे तब तक हम लोग ये वीचारों का परिवर्तन और वीचारों की जो लेगेसी है वो हम एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन तक नहीं ले जाएंगे और हमा अपना सारा कुछ छोड़ कर, भूल कर और खास कर, जो लोग गुद्धी जी भी है, जिनके अपने खाने पिने के प्राब्लेम खत्म हो चुके है, जो बाबा साहब के जो अधिकार हमको मिले है, चाहे रिजर्वेशन के पॉलिशी से हो, चाहे इंट्रिलेक्च्वल प्रापर कर दू, और ऐसे संगर, संगर के प्रति मैं समर्पित कर दू, कि जो लोगों को जोड़ने की बात करता है, लोगों को जोड़ कर, कुछ अच्छा हिसाब है, कुछ अच्छा नयतिक जीवन है, उसको जीने के लिए कुछ करने की चाहा रखता है, ऐसा संगर उसके साथ जोड ताकत से जुड़ेंगे, उतनी ही फोर्स हमारी जुड़ने की और उतने परिनाम हमारे रिजल्ट के आ जाएंगे, इतना ही कहना है, धन्यवाद, जै भीम, जै बुद्द, संगं नमामी. आप सभी से ये निविदन हैं, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है, या बाकी वीडियो अच्छी लगी है, और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए, या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए, या किसी भासा में convert करके आगे बढ़ानी चाहिए या print में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी part को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है अप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं, अपनी नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसन लेने की बिलकुल भी जरुरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं राइत भागी सारी ये पूझी आपकी है धन्यवाद तंसरेल गच्छामु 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 तंसरेल संगं सरनं गच्छामी तूंतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामी बुद्धं सरनं गच्छामी तूंतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामी बुद्धं सरनं गच्छामी तूंतियं पी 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 बुद् साथो, साथो, साथो